दक्षिन भारत में लोग कहते हैं जा भाजपाक कमजोर है आज ही करनाटक में उपचुनाव के पनणाम आ रहे हैं और इस उपचुनाव में करनाटक में वहां की जनता का द्रोह करने वालों का जनता ने जो मेंडेट दिया था उसको पीछले दरबाजे से छिल लेने वालों को करनाटक की जनता ने आज ऐसा करारा प्रहार किया है कि देश में इस प्रकार की राजनिती करने वालों को आज करनाटक के मतदाताओने लोगतांत्रिक तरीके से उनके मनसुवों को पूरी तना द्वस्त कर दिया है आज जो उप्चुनाओ थे उसके नतीजों से यह तै होने वाला था कि भाजपा की सरकार बचेगी या जाएगी जनता ने चुनाओं में भाजपा को सरकार बनाने के लिए मैंडेट दिया था लेकिन कॉंग्रेस अपने पुरानी आदतों के अनुसार पर्दे के पीछे खेल करकर के भाजपा को सरकार बनाने नहीं दी थी पिछले दरवाजे से चड़ बैठे थे लेकिन आज जब उप्चुनाओं के नतीजे आ रहे हैं तो जनता ने जम करके उनको सजा दी है जानदातर सिटों पर भाजपा जीत हासिल कर रही है बहुत तेजी से आगे बढ़ रही है स्थीरता और विकास के लिए भाजतिये जनता पार्टी पर एक बार फिर विश्वाज जताने के लिए मैं करनाटक की जनता का रदय से बहुत बहुत आभार व्यक्ता करता हूँ और ये पंदरा सिटे जिसका उपचुनाव चल रहा है कई सिटे तो ऐसी है जहां पिछले सत्तर साल में पहले भाजपा कभी जीती नहीं थी भाजपा के वेव में भी भाजपा नहीं जीती थी लेकिन जनता को गदारी करने वालों पर इतना गुस्सा आया इतना गुस्सा आया कि जहां हम सतर साल में कभी जित्ते नहीं थे वहां भी जनता ने हमको जिता दिया कमल खिला दिया एक दो सिटे तो ऐसी है जहां पर बीजे पी के सामाने कार करता बिलकुल बूथ का काम करने वाले छोड़े कार करता उनको चुनाओं में उतारा था और उन्होंने कॉंग्रेस के जेडी एस के बड़े बड़े दिगजों को धूल चटा दिया जो सपराजित कर दिया ये जन्ता ने किया है विश्वाज गात पे जन्ता का गुशा फुट निकला है ये तब हुआ है जब कॉंग्रेस ने वहाँ पूरा अपफरचार किया है लेकिन करनाटक की जन्ता ने कॉंग्रेस को सबक सिखाया है साथियों करनाटक में जो हुआ वो जन्मत की भी जीत है लोक तंतर की भी जीत है करनाटक के चुनाव के दोरान वहाँ की जन्ता ने भाजपा को सरकार बनाने के लिए अपना मत दिया था करनाटक के लोगों ने कॉंग्रेस और उसके साथियों की सरकार के दोरान ब्रस्टा चार और विकास योजनाओं के साथ लापरवाई, ब्रस्टा चार, बेहिमानी जन्ता ने पिछली सरकार के कारोबार में देखा था और इसलिए उन्होंने भाजपा को वोट दे करके पसंद किया था लेकिन कॉंग्रेस और उसके साथियों ने मिलकर इस जन्मत को दोखा दे दिया जन्ता की पीठ पे छुरा पौंड दिया परदे के पीछे साथ गाड करके रातो रात कुर्सी पर चड़ बैठे थे जीत तरह से कॉंग्रेस ने पहले वहाँ दोखे से सरकार बनाई और फिर एक साल तक वो पूरा समय जगणाई करते रहें बैठ तो गए कोई और ना आ जाए इसके लिए तो जाग रख रहें लेकिन जन्ता का भला कैसे हो यह उनका एजंडा में ही नहीं आया वाजपा को रोखने के लिए जिसको मुक्हमंत्री बनाया स्कों भी सुबे साम और वो बेचारे मुक्हमंतरी जनता जनासन के भीत जाकर के रोते ते आस सुबाद गिडगिनाते थे किसी को कोई किड़नेप कर जाए तो भी शायद जिसको किड़नेप करते उसका इतना बुरा हाल नहीं करते जो उन्होंने करनाटा के मुखमंत्री का भी कर दिया था आज कॉंग्रेस के उन कारणामों का जबाब जनता जनारदन ने कमल के निशान पर बटन दबा करके दे दिया अब आज करनाटक के लोगों ने ये सुनिशित कर दिया है कि अब कॉंग्रेस या जेडियेस वहां के लोगों के साथ विश्वास गात नहीं कर पाएं ये पुरे देश के तमाम राज्यों के लिए संदेश है कि अगर कोई जना देश के खिलाब जाएगा जनता का विश्वास गात करेगा जनता के पीठ पे छुरा भोकेगा तो पहला मोका मिलते ही जनता उसे पूरी सजा देगी अब करना तक मैं जोड़ तोड़ वाली नहीं वहां की जनता ने आज महर लगा करके एक स्थीर और मजबूत सरकार को नई ताकत दे दी है साथ्यों कॉंग्रेश की सच्चाई को जारखन के लोगों को भी आद रखना है कॉंग्रेश कभी भी गट बंदन के बरोसे पर खरी नहीं उतरी है यह अपने मतलब के लिए गट बंदन और जना देश का उप्योग करती आई है फिर अपने हित के लिए अपने सहियोगियों को कट पुटली के तरह उप्योग करती है जिसका परणाम यह होता है कि जनता को सशी सांचन नहीं मिलता है अस्थिर्ता अनिश्चित्ता खरीज विक्री पुरा राज्योस्वन डूप जाता है जारखंड में ऐसा ना हो जारखंड में एक स्थीर और थाई सरकार बने ताकि पांच साल तक सिर्फ और स्रप विकास हो गरीब का भला हो माता हो बहनों का कल्यान हो नव जवानों का भविष्य बने यही काम हो करनाटक के परणामों को याद रखना बहुत जरूरी है और पुरे देश को और यह उठा पटक की राज़िती करने वाले नेताओं को भी यह बहुत मजबूत संदेश है कांग्रेस और उसके सयोंगों के एक एक उमीद्वार को जार्खन में भी हराना जरूरी है मैं फिर एक बार करनाटक की जन्ता को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ भाईयो बहनो आप मुझे बताईए आज पूरी दुनिया में हिंदुस्तान का डंका बज रहा है कि नहीं बज रहा है पूरी ताकत से बताईए बज रहा है कि नहीं बज रहा है देखे इतनी बड़ी मात्रा में महला है बड़ी ताकत से जवाब दे रही है पूरूसों से जादा उच्छा महिलाव में नजर आ रहा है बताइए आज पूरी दुनिया में हिंदुस्तान का डंका बज रहा है कि नहीं बज रहा है अमेरिका में भारत भारत हो रहा है कि नहीं हो रहा है इंग्लेंड में होता है कि नहीं होता है कैनेड़ा में होता है ग नहीं होता है अस्ट्रेलिया में होता है ग नहीं होता है ग नहीं होता है ग नहीं होता है चारों परफ होता है ग नहीं होता है क्या कारण है क्या कारण है यह पूरी दुनिया में हिंदुस्तान का जैजेकार है उसका कारण क्या है क्या कारण है गलत जारखन के मेरे भ्याईयों आपका जवाब गलत है ये मोदी के कारण नहीं है ये मोदी के कारण नहीं है ये आपके कारण है 130 करोड देश सवाशियों के कारण है क्योंकि आपने पूर्णा पहुमत वाली स्थीर और मजबुत सरकार बनाई है हिंदुस्तान को आपने स्थीर और मजबुत सरकार दी वरना जारखन के में लोगसभा के चुनाव तो लोग कहते थे कोई कहता था दो आएगी कोई कहता था तीन आएगी कोई कहता था पांच आएगी लेकिन जनता जनारदन ने जारखन पूरा का पूरा बीजे पीक पर प्यार बरसा दिया और इसी के कारण दिल्ली में स्थीर और मजबुश सरकार बनी और जब स्थीर और मजबुश सरकार बनती है तो दुनिया भी उस पर भरोसा करती है दुनिया भी उसके साथ कंदे से कंधा मिला करके चलने के लिए तयार हो जाती है आप मुझे बताईए जैसा दुनिया में हिंदुस्तान का जैजेकार हो रहा है क्या वैसा ही जैजेकार पूरे हिंदुस्तान में जार्खन का होना चाहिए के नहीं होना चाहिए अगर चार्खन का जैजेकार करना है तो राची में पूरे पहमत वाली मजबूत भाजपा की सरकार बनाना बहुत जरूरी है अगर क्रिशन को परना आता है तो करनाटक की तरह तबाह करने वाले मैदान में उतर आते हैं हम तह करें हम जार्खन को तबाह नहीं होने देंगे हम जार्खन को बरबाद नहीं होने देंगे और इसलिए कमल के फूल पर पटन दबाकर जार्खन को फिर एक बार मजबूती देंगे